बहिया अगर आप गेट 22 का फर्म फिल कर रहे हैं और आपको इसमें फोटो सिगनेचर या डॉक्मेंट बगएर अप्लोड करने में प्रॉब्लम आ रही है कुछ एप्सुट्रेट्रेस बगएरा की प्रॉब्लम बार बार सो कर रहे हैं वहाँ पर तो यह वीडियो आपके लि इस टेप पर अठक देए होंगे यहाँ पर जैसे कि आपको यहाँ पर नजर आ रहा है मैंने फोटो यहाँ पर अप्लोड कर दी है तो मैं आपको इस वीडियो मताता हूं कैसे आपको यह फोटो अप्लोड करनी है यहाँ पर सबसे पहले तो आपको चूज फाइल वाले यहाँ पर फोटोस हो नहीं होगी, अगर ऐसा कुछ error आपके सामने भी आ रहा है, तो इसके लिए सबसे पहले हम चूज वाइल पर क्लिक कर देते हैं, और अगर मैं दुबारा से इसी फोटो को select करके upload करता हूं, और मैं crop बाले option पर लिख कर देता हूं तो यहां पर लिखके आ रहा है यह जो फोटो का side है वो इसका बिलकुल perfect size है इस size के अंदर photo होनी चीए तो आपको यहां पर नजार आ रहे हूं फोटो काफी ज्यादा बड़ी है सिर्फ चेहरा चेहरा भी size के अंदर नहीं आप आ रहा है तो यहां पर यह यूज कर रहे हैं तो आपको photo जो आपको upload करनी है उस पर right click करना है और उसके बाद आपको open with वाले option पर आकर paint पर click कर देना है इससे आपकी वही photo paint में open हो जाएगी चाहे आप signature अप्लोड करने में ऐसी कुछ problem आ रही हो तो इसके बाद आपको research वाले option पर click करना है यहां प 300 कर लेते हैं और यहां पर साड़ी 300 कर देते हैं फोटो हमारी कम हो चुगी इसको save कर लेते हैं और इसको upload करते हैं यह फोटो हमारी जो आपने अभी बनाई है crop करके देखते हैं क्या आ रहा है अब यहां पर लिखकर आ रहा है यह size अगर मैं इसको थोड़ा ज्यादा करूंगा तो कुछ ना कुछ error नहीं आ रहा है कुछ error नहीं आ रहा है इसको आप upload कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको अगर ऐसा भी size आ आ तो आप इसको इसके लावा किसी भी पैंट से नहीं करेंगे तो यह signature अप्लोड करने के लिए हमें सबसे पहले चूज फाहिल वाले option पर क्लिक करना है यहां पर signature दे रखे हैं इस पर right-click करना है open width में आना है paint पर क्लिक करना है और यहां पर research वाले option पर क्लिक करके pixels वाले टिक लगांकर maintain 10 episode options पर टिक हटाना है हमें अब sign में क्या रहता है विया कि sign में चोड़ाई ज्यादा रहती है लंबाई कम रहती है तो चोड़ाई हमें maximum रखनी है यहां पर लेकिन इसकी लंबाई कम कर लेते हैं लंबाई हम 1500 या 200 के आसपस कर लेते हैं से फिर देखते है upload हो रही है नहीं हो रही है सेफ कर लेते हैं इस फाइल को तो यह जो हमारा proper size हो रहा है वो हमारा इतना हो रहा है लेकिन इसमें थोड़े बहुत sign कट रहे हैं तो हमें इसकी लंबाई थोड़ी सी और कम करनी पड़ेगी हल्की फुल की तो दुबार से इसको cancel करके अपन choose image फाइल पर click कर दे हैं आप इसे और upload image पर click कर देते हैं signature भी हमारे यहांद पर सो होने लगे हैं अब ऐसी हमें अपनी photo ID card upload करनी जिसका size 10KB से 600KB के बीच में होना चाहिए लेकिन फाइल आपको PDF में upload करनी है तो PDF में फाइल आपको upload करने के लिए कोई फाइल को आप online PDF में convert कर सकते हैं मोगा हो जाती है तो मैंने यहां पर पहले से बना के रखी एक उसको मैं upload कर देता हूं आप यहां पर फोटो ID पर click करके इसकी detail देख सकते हैं कि आपकी photo sign दिख रही है या नहीं दिख रही है तो वही है इस तरीके से आप इसमें document बगएर या photo sign upload कर सकते हैं अब अगर आपको इ इसके form को फिल कर सकता है कौन इसके form को फिल नहीं कर सकता है तो आप right side वाली वीडियो को ज़रूर देखें